तो फाइनली आई डिसाइडेट कि डंकी वसेज सलार में कौन असल विनर है तो इस कंक्लियोजन को समझ लिए तुम्हें S.R.K.M.C. या रेबल स्टार प्रवास अनना के फैंस नहीं बल्की एक जेन्वेन ओडियंस की तरह समझना पड़ेगा तब ही तुम्हें ये दो बेसिक पॉइंट समझ में आएंगे जिसमें से पहला आता है इफ्रेंट स्टोरी लाइन दन के जाब एक रियल वर्ल्ड को शुकरने की पुशिश करती है ये लाइफ इंसीडेंस के साथ तो उसे मूवी के परसप्शन से जज़ किया जा सकता है कि मूवी अच्छी है अक्टिस का परफॉर्मेंस अच्छा मूवी एक गुड पेजिंग के साथ आगे बढ़ती है और हमेशा हर 10-15 मिट में एक रिजन देती है कि तुम्हें क्यों और थोड़े टाइम अपनी सीट पर बैठे रहना चाहिए जिसका आप एक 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 एक्जामपल देके समझाओ तो जब हाडी, मन्नु, पन्ली और इन तीनों से मिले दुबई जाता है तो वहाँ पे जब मन्नु से पुछती है कि तुन्हें कोठी के बाहर मेरे पिता जी का नेम प्लेट लगाया गिनी तब हाडी उसे कहता है कि तो ख पूरा का पूरा सीक्वेंज है ना उसमें यह छोटे सी चीज नोटिस करोगे कि जब हाडी उसे प्रपोस कर देता है तो मुझे फील हो गया था कि थेटर में कि भाई वह बेल बज़ेगी क्योंकि एकदम पॉफेक्ट मुमेंट था उस ताम पर बेल बज़ती तो यह सीन ए लटता है मनु आ पर मर चुकी रहती है विच गिव जन अनदर रीजन तो वच फॉर्दर फाइव मिनिट्स की भाई अब आगे क्या होगा कि अब आगे हाडी का क्या होगा और भाई वो जो पूरा सीक्वेंस है ना और सीक्वेंस के दौना आंगा तुम ध्यान दोगे ना तो जो हाडी यानि कि शारुखान में जो उस ताइन पर कुछ दो मिन का एक्स्प्रेशन दिया है न वो ला जवाब था भाई वो लिटरली मुझे स्टिल याद है क्योंकि मेरे साथ से किसी ने भी एक्सपेक्ट में किया होगा कि हमें एक हैप्पी एंडिंग की जगा एक एंडिंग देखने मिलेगी which is literally the peak of that movie मतलब को situation भाई पीक था literally पीक था तो इस मामले में मैं ठोब बजा के कह सकता हूँ कि डंकी सलार से स्टोरी के मामले में कई कुना जादा आगे है और best है I guess but सलार की अपनी एक स्टोरी राइन है और उसकी कई सारे plus points है जहाँ पे सलार का सबसे बड़ा plus point है वो एक मासी और action thriller movie है जो कि इस साल का trend भी है बाई जैसे कुछ शारुक खान की पठान और जवान इन दोनों नहीं साबित किया था और साती साथ विजय तलबित कि इंडियो और superstar रजनी कान साब की जेलत इन सब ही ने साबित किया था कि ये साल पूरा जान की टाइगर 3 और ये बेस्ट एक्जांपल है वाई बेस्ट एक्जांपल क्योंकि ये सभी जानते हैं कि टाइगर 3 का स्क्रीन प्ले और डिरेक्शन वहाथी जादा हड़ ग्लास था मुवी सरफ और सरफ भाई जान के स्टार्डम और इम्रा नाश्मी के परफॉर्मेंस की वज़े से 300-400 परूर कमानी और यही चीज सलार बे भी लाबो होती है और मैं भाई जोट भी नहीं बोलूँगा कि मुवी में कचरे जैसा भर-बर की सीन्स डाल दिया है नहीं मुवी में गिंती के पापाट सिक्वेंस पर इसमें तरड़ा एक्शन था लेकिन वह काफी जादा खिचा-खिचा सा फील होने लगता है मतलब जानवुष के उन सीन्स को ना लंबा किया गया है यह फील हो जाता है जिसके वाज़े से ना मुवी काफी जादा अन्रियल सी फील होने लगती है लेकिन सलार वह लोग इंज़ाइदा कर पाएंगे जिन्नोंने के जीएफ वन और के जीएफ नहीं देखी है और एवन कर लेंगे लेकिन सेकेंड आफ आते आते ना वह लोग के दिमाब में क्लियरली यह चीज़ फील होने लगी कि उन्हें कि पहले तो सलार कई हद तक बहुत जादा के जीएफ के टोन उसके म्यूजिक को फॉलॉग अप करती है जो कि मैं कोई शिकायत नहीं कर रहा हूं लेकि जे मोहित और बादल के मुकाबले क्योंकि इन पीनों को इन एंडिंग उतनी जादा पसंद नहीं आई थी इसले मैंने इन लोगों का एक्जामपल लिया क्योंकि इन तीनों को फिस वीडियो को देख रहे हो तो तुम अव्यसले एक मूबी एंथिस्यास्ट होगे तुमें म था जितना हम सब ने एक्सपेक्ट किया था और मैं जोग नहीं बुलेंगा आइफील सेम थेंग कि भाई नुवी के इंडिंग उतनी जादा कन्वेंसिंग नहीं लग रही थी जितनी उसे हो नहीं शहीर बट मेरा एकर आए कि सालार पार्ट वन सी स्वायर सालार के उनिवर्स की ज़स्ट स्टार्टिंग है ये कोई एंडिंग नहीं बलकि इस ज़स्ट अ बेगिनिग क्योंकि अब तक हम लोग को ये भी नहीं पता है कि देवा ने वो सी कैसे बनाई और क्यों बनाई इसे देखते ही लोग इतना सादा दर जाते हैं तो मेरा ये मानना है कि अब तक हम लोगने सरफ सलार के युनिवर्स की इनीशल बिल्डिंग देखिये है सलार पार्ट वन सी स्वायर में और भी काफी कुछ देखना बाकी है अभी अगर सलार पार्ट वन सी स्वायर की बात करें तो स्टोरी के मानन में वो दंकी से कई गुना जादा पीछे है क्योंकि भाई अब तर हमें Salar की पूरी कहानी दिखाई नहीं गई है जूकि हमें पार्टों में तिखाया जाएगा लेकिन अगर Salar पार्ट वन से इसे कंपेर किया जाए यानि की डंकी को कंपेर किया जाए ऐसस्टूरी वाइस तो भै इसका कोई मुकाबला नहीं है स्टूरी वाइज एज डिरेक्शन एज स्क्रीन प्ले काफी जादा पिटर रहे हैं और जिसका एक उव्यस सारीजन है कि भाई ये पार्ट तू तक खिची गी सलार योगि मैं ख्लेरिफिकेशन नहीं दे रहा हूं मैं बस एक रीजन दे रहा हूं कि भाई तंकी सलार से कैसे जीत रही है जो कि story के मामले में जीत रही है और भी बहुत सारा September ux own की टेरिक्षन वो सब reduction लेकिन पैसे मामलि में तो तगड़ी कमाई कर ले लेकिन story और बाखिसर का मामले में सबारमा की सद्वाबा जिसे कई कुना जादा पीछह है और पीछह बें धी यह जब आप यही है कि डंकी वसल सलार के मामने में the winner is always राजकुमार हिरानी और शारुक खान की डंकी ही रहेगी और अब आए 9 कि सलार और प्रभास के फैंस को बुरा लगेगा बट भाई इस रियालिटी यार तो मान या ना मानो इस चीज़ को एकसेप्ट करना पड़ेगा जिनको मूवीज का नॉलेज़ है वो डेफिनेटली तुम ही क्लियरली बदा सकते हैं कि सलार और डंकी में कौन सादा आगे हैं तुम उन्हें मूवी दिखाओ फिर मुझे आगे गानिया दो